हेलो दोस्तों, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, काफ़ी दिन से आप सभी लोग पूछ रहे हैं कि CTET 2018 का जो एग्ज़ाम हुआ था उसकी जो मार्कशीट इस बार भेजी जा रही है वो आपके एड्रेस पर ना भेजकर डायरेक्टली डिजिटली फॉर्मेट में आपके Digilocker एक अकाउंट है उसमें भेजी जा रही है। तो दोस्तों, काफ़ी लोग पूछ रहे थे ये अकाउंट कैसे क्रिएट करना और आपको कैसे आपकी जो सीटेट एग्ज़ाम हुआ था उसकी मार्कशीट और Certificate कैसे मिलेगा। इस क्लास में दोस्तों मैं आपको यही बताऊंगा कि आपको किस प्रकार से पूरी मार्कशीट मिलेगी और आगे की जो प्रोसेस होगी वो सभी चीज़ें हम लोग इस क्लास में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा ताकि सभी लोगों को पता लग जाए। काफ़ी लोग व्हाट्सएप पर पूछ रहे थे, कॉल कर रहे थे। तो दोस्तों, ये आज मैं आपको उसकी पूरी प्रोसेस बताए दे रहा हूँ। देखिए, सीटेट की जो वेबसाइट है ऑफिशियल, उसमें उन्होंने एक न्यूज़ लेटर डाला था, एक ये पूरा अपडेट, इसमें पूरा प्रेस रिलीज न्यूज़ है जिसमें कि देखिए लिखा हुआ है, all the candidate appeared in CTET December 2018 are hereby informed that starting 2018 uh, CBSE will provide CTET marksheet to all candidate and eligible certificate to successful candidates in digitally format। यानी कि इसमें दोस्तों लिखा हुआ कि दिसंबर 2018 का जो पेपर हुआ था, अब से वो लोग जो इसकी मार्कशीट होगी और Certificate होगा पास कैंडिडेट का, उन्हें Digilocker अकाउंट में भेजा जाएगा। अब आपको आ, सोच रहे होंगे कि ये Digilocker क्या है और इस पर अकाउंट कैसे बनाना है। तो दोस्तों, भारत सरकार के द्वारा जारी किया गया एक ये डिजिटली अकाउंट है जिसमें आप लोग अपने सभी डॉक्यूमेंट को अपलोड कर सकते हैं या अलग-अलग जितने भी भारत सरकार के डिपार्टमेंट हैं उनके डॉक्यूमेंट हो गए। इसके बाद जो आपके आधार कार्ड हो गया, लाइसेंस हो गया, वो सभी आपको डिजिटली रूप में इश्यूड हो जाएंगे और ये सभी आपके सभी जगह वैलिड होंगे। ये देखिए लिखा है will be legally valid as per IT act. ये सभी चीज़ें बिल्कुल वैलिड होंगी। अब आपको ये पता करना कि Digilocker अकाउंट कैसे बनाना है, इसके बाद इस अकाउंट में आपको मार्कशीट कैसे मिलेगी, क्योंकि जो लोग पहली बार देख रहे होंगे उनकी भी गलती नहीं है, वो लोग नहीं कर पा रहे होंगे क्योंकि इसमें थोड़ी जो समझने की प्रक्रिया वो थोड़ी अलग है। इसलिए दोस्तों बिल्कुल सावधानी से समझिएगा, ज़्यादा कुछ नहीं है। अगर आप लोगों ने इसे अंत तक देख लिया तो आप लोग आसानी से समझ सकते हैं कि क्या पूरी प्रोसेस है, कैसे आपको आपके डॉक्यूमेंट मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है आपको, या तो आप लोग Digilocker की जो मोबाइल ऐप है ये प्ले स्टोर पर और आईओएस पर सभी पर मिल जाएगी, Digilocker नाम से ही मिलेगी। आगे आपको इंस्टॉल करके भी मैं बता दूंगा। या तो वहां से आप लोग कर सकते हैं या फिर digilocker dot G O V dot in ये इनकी वेबसाइट है, इस वेबसाइट पर जाकर भी कर सकते हैं। लेकिन इस पर जब आप लोग जाएंगे तो डायरेक्टली तो आपको मिल नहीं जाएगी मार्कशीट, तो उसके लिए सबसे पहले आपको अपना अकाउंट क्रिएट करना होगा। और आप सभी के जो अकाउंट है वो ऑटोमेटिकली क्रिएट करके उनमें मार्कशीट सेंड कर दी गई है। बस आप लोगों को करना क्या है, काफ़ी लोग पूछ रहे हैं कि आधार कार्ड से करना है या क्या प्रोसेस है। तो सबसे पहली बात है, जो आपने CTET का फॉर्म भरते समय अपना मोबाइल नंबर डाला था वही मोबाइल नंबर आपकी आवश्यक है, बिना उसके आप लोग नहीं अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। क्योंकि देखिए इसमें लिखा हुआ है कि candidates on their mobile number registered with CBSE, तो सीबीएसई के साथ यानी कि जो CTET एग्ज़ाम के समय आपने अपना क्रिएट किया था अकाउंट, उसमें जो मोबाइल नंबर लगाया था उसी की आवश्यकता पड़ेगी, उसी के द्वारा आप लोग अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे। उसके बाद the candidate will be able to download their marksheet, digital marksheet and eligible certificate using the communicated credential, यानी कि उसके बाद आप लोगों को जो एलिजिबल Certificate है, मार्कशीट, ये सभी चीज़ें मिल जाएंगी। और ये इजी होता है, इसलिए इन्होंने ये इस बार ये प्रोसेस की। इसका दूसरी चीज़ ये कि ये हर जगह वैलिड है, तो डिजिटल रूप में आप लोग आसानी से जुड़ जाएं, ये इनका प्रमुख जो मौका है, ढूंढ रहे हैं, तो इस प्रकार से आप लोग इससे जुड़ भी जाएंगे और उनका भी काम आसानी से हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों कैसे आप लोग पहुँचेंगे Digilocker अकाउंट में, तो चलिए देख लेते हैं एक एक प्रोसेस को। तो दोस्तों ये देखिए, जब आप लोग वेबसाइट पर डालेंगे, गूगल क्रोम पर डालेंगे, किसी भी ब्राउज़र पर Digilocker dot G O V dot in, ये इसका पहला स्टेप है, पहला प्रोसेस है। इसका दूसरे प्रोसेस के आधार पर भी मैं आपको बता दूंगा, कोई परेशानी की बात नहीं है बिल्कुल भी। तो जब आप लोग Digilocker dot G O V dot in website डालेंगे, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डायरेक्टली आप लोग उस पर क्लिक करके भी देख सकते हैं। तो दोस्तों ये देखिए, इसमें लिखा हुआ Digilocker लिखा हुआ आ जाएगा। ये डिजिटल इंडिया की ओर से की गई एक पहल है। इसमें आप लोग देखिए साइन इन साइन अप दोनों ऑप्शन यहीं आपको ऊपर ही दिख रहे हैं। अगर आप लोग यहाँ से नहीं करना चाहते तो ये पूरी प्रोसेस दी गई है। इसके बाद यहाँ नीचे भी आपको मिल जाएगा साइन अप का ऑप्शन, ये देखिए लिखा है साइन अप नाउ, या यहाँ से कर सकते हैं या यहाँ कहीं से भी कर सकते हैं। जब आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आपको देखिए लिख कर आएगा sign up your with your mobile, यानी कि आप लोग अपना मोबाइल नंबर यहाँ पर डालना है। इसमें आप लोगों को क्या करना है, आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो आपने सीबीएसई या फिर CTET के साथ शेयर किया था, उसके फॉर्म में आपने फिल किया था, वही वाला मोबाइल नंबर इसमें जब आप लोग डाल देंगे और इसमें कंटिन्यू करेंगे तो इसके बाद आपके मोबाइल पर एक सिक्स डिजिट का कोड आएगा, यानी कि एक आपको मोबाइल में ओटीपी मिलेगा। ओटीपी के बाद जब आप लोग उसे इसमें डालेंगे तो आपका वो जो अकाउंट होगा वो क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद आप आगे की क्या प्रोसेस होती है वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। डायरेक्टली आपको इसमें अपना मोबाइल नंबर डालना है, चाहे आप मोबाइल ऐप के थ्रू करें तब भी यही प्रोसेस होगी, या आप लोग वेबसाइट के थ्रू करें तब भी यही प्रोसेस होगी। इसके बाद आगे आपके एक दो पॉइंट और आएंगे जिसमें आपसे पूछा जाएगा अपना पिन क्रिएट करने के लिए मोबाइल ऐप वालों से, और इन जो वेबसाइट के थ्रू करेंगे उनमें वो लोग एक अपना पासवर्ड बनाने के लिए कहेंगे, तो आपको जो सूटेबल हो वो अपना पासवर्ड बना सकते हैं और अपना यूज़र नेम और मोबाइल नंबर याद रखें, क्योंकि आगे जब भी आप लोग ओपन करेंगे तो इनकी आवश्यकता पड़ेगी। अभी देखिए इसमें आधार कार्ड की कोई आवश्यकता नहीं है, आधार कार्ड आप लोग अपना बाद में ही ऐड कर सकते हैं। काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि मेरा आधार कार्ड वाला जो मोबाइल नंबर है वो खो गया है तो कैसे करना है, तो दोस्तों उसकी कोई आवश्यकता नहीं, जो आपने सीटेट के फॉर्म में मोबाइल नंबर डाला था उसकी मेन ज़रूरत है, उसी के माध्यम से आप लोग इसे लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद आप लोग अपनी मार्कशीट को प्राप्त कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों आगे की क्या प्रोसेस है। तो दोस्तों जब आप लोग इस वेबसाइट पर लॉगिन कर देंगे Digilocker की वेबसाइट पर या मोबाइल ऐप पर, तो आपको इस प्रकार का एक लेआउट बना हुआ दिखेगा। इसमें आपको मोबाइल में ये प्रोसेस यहाँ पर या तो आप लोग अगर सीधे रखेंगे तो यहाँ पर आपको डैशबोर्ड दिखेगा। इसके बाद सेकंड ऑप्शन में इशूड डॉक्यूमेंट जैसा ये लिखा आ रहा है इशूड लिखा होगा और थर्ड में अपलोडेड लिखा होगा। आपको अब करना क्या है, तो ये जो डॉक्यूमेंट आपको दिया गया ये इशूड डॉक्यूमेंट में आएगा, यानी कि आपको इशू किया गया है किसी दूसरे डिपार्टमेंट से। तो आप लोग जब इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद आपकी आगे की प्रोसेस होगी जो मैं आपको अभी बताए दे रहा हूँ। जल्दी से देखते रहिए, एक एक चीज़ को समझते रहिए। इसके साथ ही साथ जो दूसरी प्रोसेस है उसे भी हम लोग साथ में लेते चलते हैं। तो चलिए दूसरी प्रोसेस भी साथ में देख लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना, ध्यान रखना ये चीज़। और दोस्तों दूसरी प्रोसेस ये है कि आप लोगों को देखिए यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर पर जाना है। यहाँ पर आप लोग जब Digilocker लिखेंगे तो ऐसा खुलकर आ जाएगा। इसमें जाकर आपको डायरेक्टली यहाँ से इंस्टॉल कर लेना, मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। तो यहाँ से आप लोग जब इसको ओपन करेंगे तो इस प्रकार का पूरा लेआउट खुल के आएगा। उसमें आपको शुरू में अपना पूरा अकाउंट डिटेल्स डालना होगा। मैं सब चीज़ पहले से ही अपलोड कर चुका हूँ, इसलिए इसे कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। तो देखिए तीन ऑप्शन मैंने आपको बताए थे, वेबसाइट में, मोबाइल में बिल्कुल सेम प्रोसेस होती है, इसमें भी यही तीन ऑप्शन आते हैं। मोबाइल में भी जब वेबसाइट के थ्रू जाएंगे तब भी यही ऑप्शन आपको मिलेंगे। तो अब आपको किस में जाना है, इशूड वाले में मैंने बताया था, तो जो बीच में ऑप्शन दिया है इस पर आप लोग क्लिक कर देंगे। अब देखिए अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स में अगर आपका पहले से कोई डॉक्यूमेंट अपलोड होगा वो यहाँ पर आ जाएगा और इनसे आपको अभी कोई मतलब नहीं है। आपको देखना है अपना सीबीएसई वाला जो आपका मार्कशीट और Certificate है उसको देखना है। तो वो कहाँ आप लोग जाएंगे, देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन दिया रहेगा सीबीएसई का या फिर फुल फॉर्म में दिया होगा। तो देखिए यहाँ पर, तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पर इसमें आपको लिखा हुआ दिख रहा है central board of secondary education CBSE यही होता है। तो इस पर आप लोगों को क्लिक कर देना है। जब आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो इसमें आपके देखिए सभी मार्कशीट वगैरह आ जाएंगी। जिस जिन लोगों ने सीबीएसई के द्वारा सीबीएसई बोर्ड से हाई स्कूल इंटरमीडिएट किया है वो लोग यहाँ से अपने डॉक्यूमेंट वगैरह भी अपलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं। ये सभी डिजिटली फॉर्मेट में वेरीफाइड डॉक्यूमेंट होंगे, लेकिन आपको अभी इनसे कोई मतलब नहीं। अभी आपको देखना है अपनी जो टेट वाला CTET का मार्कशीट और Certificate है उसे देखना है आपको। तो ये देखिए यहाँ पर आपको ये ऑप्शन दिखा हुआ मिल रहा है, ये देखिए टीचर्स एलिजिबिलिटी टेस्ट Certificate और मार्कशीट, इनमें से आपको क्लिक करना है, देखना है कि सबसे पहले मार्कशीट पर कर सकते हैं, Certificate पर भी कर सकते हैं, दोनों में सेम चीज़ आ रही है, बस मार्कशीट में सभी लोगों की आएगी और Certificate में जो लोग पास हो चुके हैं उन लोगों का आएगा। तो इसमें आप लोग जब किसी एक पर भी क्लिक करके देख लेते हैं, सबसे पहले मार्कशीट पर क्लिक करेंगे। अब देखिए यहाँ पर नाम लिखा हुआ आ जाएगा आपका, जिस नाम से आपने फॉर्म भरा था वो नाम यहाँ पर लिखा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना रोल नंबर डाल देना है, आगे ज़्यादा कोई प्रोसेस नहीं है, इसमें अपना रोल नंबर डालना है। और इसके बाद यहाँ देखिए मंथ दिया गया है, तो इसमें आप लोगों को दिसंबर सिलेक्ट कर लेना है और इसे आप लोग टिक कर देंगे तो यहाँ गेट डॉक्यूमेंट करेंगे, आपका डॉक्यूमेंट जो होगा पूरी मार्कशीट जो होगी वो डाउनलोड होकर आ जाएगी। बिल्कुल सेम प्रोसेस आपको वेबसाइट पर भी करनी है, उसमें भी आप लोग जब CBSE के अंतर्गत जाएंगे तो नीचे के दो ऑप्शन जो हैं, पहला ऑप्शन Certificate का है, दूसरा ऑप्शन जो दिया गया है मार्कशीट का दिया गया है। तो इनमें से किसी भी ऑप्शन में जाएंगे बिल्कुल सेम लेआउट आपका बना हुआ आएगा, ऊपर आपका नाम दिया रहेगा। इसका सेकंड नंबर पर आपको अपना रोल नंबर फिल करना है। इसका थर्ड में या तो यहाँ पर मंथ दिया होगा या पहले ईयर दिया होगा, तो ईयर में आपको 2018 सिलेक्ट करना है और इसके बाद मंथ में दिसंबर सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि आपका जो पेपर हुआ था दिसंबर 2018 वाला उसी में आएगा। और इसका जब आप लोग इस पर क्लिक कर देंगे, गेट डॉक्यूमेंट में जाएंगे तो आपका पूरा डिजिटली साइंड किया हुआ मार्कशीट आ जाएगा। इसमें आपका नाम वगैरह बिल्कुल जैसी मार्कशीट आती है वही आ जाएगा, बस नीचे आपको यहाँ पर एक बार कोड मिलेगा और इसके दूसरी तरफ एक ग्रीन कलर में ऐसा टिक लगा हुआ होगा। और अगर हो सका तो मैं आपको नेक्स्ट नेक्स्ट टाइम पूरी मार्कशीट वगैरह दिखा दूंगा। इसके साथ ही साथ दोस्तों यही पूरी प्रोसेस है, आप लोग समझ गए होंगे। तो दोस्तों इसके बाद भी अगर आपको कोई डाउट रह गया हो, कोई चीज़ समझ में ना आई हो, तो आप लोग डायरेक्टली मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिएगा। मैं नेक्स्ट पार्ट में पूरे आपके जितने भी कमेंट्स होंगे जिनमें आपके डाउट्स लिखे होंगे उनको एक एक करके डिस्क्राइब कर दूंगा, समझा दूंगा। इसके साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी लोगों की मार्कशीट से संबंधित इशू हैं, काफ़ी लोगों को मार्कशीट नहीं मिल पा रही है। इसके साथ ही साथ उनहत्तर हज़ार भर्ती की जो अपडेट है वो आज शाम को आपको दे दी जाएगी, उससे संबंधित जो भी न्यूज़ होगी, क्योंकि आज जो सुनवाई होने वाली है दो तीस के आसपास प्रारंभ हो जाएगी। इसके अलावा CTET 2019 की क्लासेस भी आपको मंडे से प्रोवाइड करा दी जाएंगी और मंडे से ही आपको जो अनअकैडमी पर मैं क्लासेस देता आ रहा हूँ सीटेट यूपी टेट से संबंधित वो भी मिलने लगेंगी। तो अनअकैडमी पर भी जल्दी से आप लोग मुझे फॉलो कर लीजिए। इसके साथ ही साथ दोस्तों अब आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरे दोनों जो एक पर्सनल अकाउंट है, इसके अलावा जो आपका Safalta Mantra नाम से अकाउंट है इस पेज का, उसे भी फॉलो कर लीजिएगा। वहाँ आपको जो स्टोरीज़ वगैरह होंगी या जो कोई भी अपडेट्स होगा वहाँ पर भी आपको मिलता रहेगा। जल्दी से सभी जगह फॉलो कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you दोस्तों।